हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने YouTube channel safety and health study में। आज का हमारा जो वीडियो है इसमें हम जानेंगे PPEs के IS code के बारे में और आज साथ ही हम जानेंगे कि ये ISI mark क्यों ज़रूरी होता है। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं ISI mark के बारे में। ये ISI mark क्यों ज़रूरी होता है? ISI mark जिस प्रोडक्ट पर होता है तो ये सुनिश्चित करता है कि जो इक्विपमेंट या जो प्रोडक्ट है ये उपयोग करने के लिए सुरक्षित है और अच्छी क्वालिटी का है। इसलिए IS code, ISI mark बहुत ज़रूरी होता है। अब हम जानेंगे कुछ Safety PPEs के IS code के बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं Safety helmet. Safety helmet जिसका IS code होता है 2925। उसके बाद Safety shoes, Safety shoes का जो IS code होता है वो होता है 15298। वैसे ही Safety goggles का IS code 5983 होता है। उसके बाद देखते हैं Handgloves. Handgloves जो होता है उनका IS code 6994 होता है। उसके बाद हमारा जो Fullbody harness होता है इसका IS code 3521 होता है। इसके बाद देखते हैं ईयर प्लग। ईयर प्लग का IS code 9167 होता है। और सबसे लास्ट में जो हमारा Face shield है, Face shield का IS code 8521 होता है। तो आप जब भी परचेज़ करते हैं इन इक्विपमेंट्स को तो एक बार IS code check कर लें। तो ये कुछ थे IS code. आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो आपको तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.